एक इंसान को तुम कैसे जच करते हो कि वो कितना मैचियोर है। कैसे तुम बता पाते हो कि हाँ ये सक्ष समाज का हिस्सा बनने के लिए परिपक्ष है। जो कि 1982 की Blade Runner इसी इंसान होने के एहसास के सहानबूती को परखती है कि जहां ये दुनिया इतनी आगे निकल चुकी है कि इंसानों नी humanoid replicants बनाना चालू कर दिये हैं जिनका काम खतरनाक से खतरनाक जगाओं पे कोलू के बैल की तरह काम करना है। तो वो भी इंसान के सारांश जिनमें से कुछ बगावत करने लगे और उनको खतम करने के लिए Blade Runner Force बनाई गई ताकि इन्हें देख के ही मार दिया जाए क्योंकि वो इंसान नहीं है। अगर वो दिखते एक दम इंसानों की तरह हैं जिनका पता लगा जाता है सहनभूती परिक्षन से जहां कई सारे ऐसे सवाल किये जाते हैं जो रेप्लिकेंट्स के लिए विचलित कर देने वाले होते हैं क्योंकि उनकी भावनाएं व्यक्त करने का तरीका किसी बच्चे की तरह होता है जैसे किसी के मरने पर क्या महसूस करना है उन्हें नहीं पता उन्हें नहीं पता किसी के जोर जबर्दस्ति करने पर क्या करना है और जब आप ये बाते सोचने लगते हो कि क्या इंसान होना ए होता है या फिर ये बस एक जूटी नैतिक जिम्मदारी है